नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज फिर से आपके सामने एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट जो अभी कुछ दिनों पहले आई थी। लास्ट दो तीन वीडियो जो आपने देखे होंगे हमारे, वो बात कर रहे थे नोटिफिकेशन नंबर 26 के बारे में, 26/2022 के बारे में, जो 26 दिसंबर 2022 को आया था। इस नोटिफिकेशन में ही अपने में बहुत सारे अपडेट्स थे, तो उसी लाइन में इसके कुछ एक अपडेट्स, रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड अपडेट, अगर आपके टू बी में कुछ इश्यू आ रहे हैं, थ्री बी फाइल नहीं हुई आपके सप्लायर द्वारा, तो इनपुट रिवर्सल की बात, रीअवेलमेंट की बात, ये हम पिछले दो वीडियोस में कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो वो वीडियो आप जरूर देखें, उनमें बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट हमने आपके साथ शेयर करी थी और इस वीडियो के एंड में भी उनकी लिंक आपको मिल जाएगी। दोस्तों आज बात करते हैं नए रूल की जो इंसर्ट करने जा रहे हैं ये लोग। ये है रूल नंबर eighty C, eighty O, eighty eight C, sorry, eighty eight B के बाद में इन्होंने नया रूल एटी एट सी इंसर्ट किया है बेसिकली। तो बहुत सारी इंग्लिश लिखी हुई है इसमें, मैं आपको इसका सीधा क्रक्स बताऊंगा। सबसे पहले इसकी हेडिंग देख लेते हैं। Manner of dealing with difference in liability reported in statement of outward supply and that reported in return. तो ये बोल रहा है कि अगर आपकी जो आउटवर्ड सप्लाई है, आउटवर्ड सप्लाई की रिटर्न होती है हमारी GSTR 1 या फिर आईएफएफ, तो आपने कुछ सप्लाई आपकी GSTR 1 में दिखाई या फिर आईएफएफ में दिखाई और आपके थ्री बी में आपने कुछ और सप्लाई दिखा दी। GSTR 1 में आपने दिखा दिया एक्स अमाउंट और मान लो GSTR 3B में दिखा दिया आपने एक्स माइनस अमाउंट, कुछ कम अमाउंट आपने थ्री बी में दिखा दिया। GSTR 1 में दिखा रखे आपने दस हजार रुपए, GSTR 3B में आपने दस हजार से कम दिखा रखे हैं। तो ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस को कैसे डील किया जाएगा, डिपार्टमेंट इस डिफरेंस को कैसे डील करने वाला है। तो दोस्तों जैसे ही आपके आपने GSTR 1 फाइल करी, अगले उसके बाद आपने GSTR 3B फाइल करी और GSTR 3B में आपने कम वैल्यू दिखाई है, कम वैल्यू दिखाई है, तो जैसे आप कम वैल्यू दिखाओगे कुछ ही समय में डिपार्टमेंट की तरफ से आपको नोटिस आएगा पोर्टल के ऊपर, और वो नोटिस आएगा दोस्तों D R C zero one B में। जी हाँ, DRC 01B में ये नोटिस आएगा आपके पास, पार्ट ए आएगा। वो जो पार्ट ए आपको इलेक्ट्रॉनिकली आएगा, आपको एक समय सीमा दी जाएगी, आपको एक तो पोर्टल पे आएगा और साथ में रजिस्ट्रेशन के समय आपने जो मेल आईडी दी थी और बाद में अगर आपने चेंज करवाई होगी मेल आईडी, तो जो भी लेटेस्ट मेल आईडी होगी उसके ऊपर भी आने वाला है। तो आपको इंटीमेट किया जाएगा पोर्टल के ऊपर इलेक्ट्रॉनिकली और आपकी मेल आईडी पे भी ये DRC, DRC 01B में आपके पास नोटिस आएगा और बोला जाएगा कि भैया आपके ये डिफरेंस आ रहा है GSTR 1 और 3B में, तो ये जो लाइबिलिटी का डिफरेंस है ये आप पे करो सेक्शन 50 के ब्याज के साथ। सेक्शन 50 का ब्याज क्या है दोस्तों, वहां पे दो तरीके की रेट्स है, उसकी भी अगर आपको रिक्वायरमेंट होगी तो डिटेल में उसके ऊपर आपके लिए हम वीडियो लेके जरूर आएंगे। तो आपसे या तो ये कहा जाएगा कि भैया या तो डिफरेंस का अमाउंट पे कर दो, लेट सपोज आपने GSTR 1 में दिखाई सेल 10 लाख की, उस पर टैक्स दिखाया आपने 1,80,000 का, GSTR 3B में मान लो आपने सेल दिखा दी 9 लाख रुपए की और टैक्स दिखा रखा है एक लाख बासठ हजार का, one lakh sixty two thousand का, एटीन थाउजेंड का आपने थ्री बी में कम आपकी लाइबिलिटी डिक्लेयर करी है, तो डिपार्टमेंट बोलेगा कि ये लाइबिलिटी आप पे कर दो सेक्शन 50 के ब्याज के साथ।
और कैसे पे करनी है? DRC DRC zero three के थ्रू आपको पे करनी है। और अगर आपको पे नहीं करनी है, आपके पास कोई रीजन है कि नहीं भैया मैंने 3B में जानबूझ के गलत दिखाया है, कुछ भी रीजन हो सकता है कि पिछले महीने की 3B में मैंने ज्यादा दिखा दिया था या मैं ऑलरेडी पेमेंट कर चुका हूं, जो भी आपके पास अगर रीजन आपको लगता है कि आपको पेमेंट नहीं करना है या ऑलरेडी आपने पेमेंट कर दिया है, तो आपको उसका रीजन का डिफरेंस देना पड़ेगा। लेट सपोज आपको पता था कि मैंने 3B में कम दिखा दिया है, आपने अगले महीने की 3B में नोटिस अभी तक नहीं आया है और अगले महीने की 3B भी आ गई है, आपने अगले महीने की 3B में ज्यादा दिखा दिया वो अमाउंट, तो एक डिफरेंस का रीजन ये भी हो सकता है। या हो सकता है नोटिस आने से पहले ही आप DRCR 03 के थ्रू पेमेंट कर चुके हो, या हो सकता है आपने पिछले महीनों में GSTR 3B में ऑलरेडी ज्यादा टैक्स का पेमेंट कर चुके हो। तो जो भी रीजन का डिफरेंस है आपको या तो अगर जेन्युइन रीजन है तो उसका वो डिफरेंस का रीजन देना है, अदरवाइज DSCR 03 से आपको उसका पेमेंट कर देना है। जैसे नोटिस आएगा आपको समय सीमा दी जाएगी पीरियड ऑफ 7 डेज। दोस्तों अगर आप पेमेंट कर देते हो DRCR DRC 01B के थ्रू आपने पेमेंट कर दिया है, या फिर आपने पेमेंट नहीं किया लेकिन आपने जो जवाब दिया था वो जवाब सेटिस्फैक्टरी लग जाता है असेसिंग ऑफिसर को, तो वो प्रोसीडिंग वही ड्रॉप हो जाएगी। अगर आप टाइमली पेमेंट नहीं करते हो या फिर आपका जवाब जो आपने एक्सप्लेनेशन दी है वो सेटिस्फैक्टरी नहीं लगती है, वो सेटिस्फैक्टरी नहीं, या तो आप डिफॉल्ट हो जाते हो या जो आपका जवाब हो सेटिस्फैक्टरी नहीं लगता है, रीजनेबल नहीं लगता है असेसिंग ऑफिसर को, प्रॉपर ऑफिसर को, तो सेक्शन 79 के तहत आपसे रिकवरी करी जाएगी। सेक्शन 79 क्या है दोस्तों, बने रहेगा चैनल पे, इसके ऊपर भी हम आपके लिए जल्दी वीडियो लेके आने वाले हैं। तो करेक्ट बता देता हूं, GSTR 1 में लायबिलिटी ज्यादा डिक्लेयर करी, उसी महीने की 3B में आपने कम डिक्लेयर करी, तो D R, DRC 01B में आपके पास नोटिस आएगा, आपको उसका जवाब देना है, या तो आपको डिफरेंस लायबिलिटी पे करनी है, या फिर अगर आपको पे नहीं करनी है, आपको पता है इसका जेन्युइन रीजन है, तो उसकी आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देनी है। अब यहाँ पे ये नहीं बताया, आपकी क्वेरी आएगी कि सर कितने रुपए के डिफरेंस पे, क्या 10 रुपए का डिफरेंस है तो भी आ जाएगा, क्या 20 रुपए का है, क्या 1 लाख का, कोई मिनिमम अमाउंट है यहाँ पे या कोई परसेंटेज सेट कर रखी है। तो दोस्तों अभी वो उन्होंने अमाउंट बताया नहीं है, जैसे ही जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगी डेफिनेटली ये उसके बारे में भी बताएंगे कि इतने डिफरेंस पे DRC 01B issue किया जाएगा। पार्ट ए में आपसे डिटेल मांगी जाएगी और पार्ट बी में आपको DRC 01B के पार्ट बी में आपका जवाब देना है, या तो आपने टैक्स लायबिलिटी पे कर दी होगी तो उसका चालान लगा देना है, DRC R zero three की कॉपी लगा देनी है, या फिर अगर आपको पेमेंट नहीं करना, आपके पास प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है तो उसी पार्ट बी में आपको प्रॉपर एक्सप्लेनेशन भी देनी पड़ेगी अलोंग विद सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।